बिस्मिल्यार रख्मान रहीम अस्मालेकूम एनलाजी एक बहुती इंपॉरंट पॉर्शन है वन पेपर एमसी क्यूस के टेस्ट का एक चली यहां पर पेर्श होते हैं अगर आपने मैटमेटिक्स को पढ़ा है रेशो पर पॉर्पॉर्शन तो फिर यह कुछ उसी टाइप का है और यहां नहीं सिर्फ अब कुछ दोस्त कहेंगे आपको कि जो एनलाजी है इडिस आल अबाउट आईक्यू लेकिन ऐसी बात नहीं है यहां पर आईक्यू भी उसके साथ-साथ इंगलिश लेंगड़िज और जी के ठीक है यह तमाम चीजें हैं जो आपको कवर करने है इस कोशन को हल करने के लिए आईए कुछ मैंने एक्जिम्पल्स लिखे हैं यहां पर आपके लिए एनलाजी यहां कुशन नमबर वन है रिवर ओशन रिवर को हमने जोर दिया शामल कर दिया ओशन के साथ अब रिवर जो है जमीन से घिली एरिया से निकल कर लगता है जाकर इट फाल्स एंटो सी और ओशन ठीक है लो अब यहां को आपशन ए बी सी दिये गए हैं जो काफी सिमिलर आपशन होगा लाइक रिवर एंड ओशन तो उसको हम टिक करेंगे यहां लिखा है कार और ड्राइवर यह तो बिलकुल भी मेच नहीं कर रहा यह लिखा है लैन एंड रोज अब यहां आपको मीनिंग जो वर्ड हैं उनकी मीनिंग लाजमी आने चाहिए यह है म wichtig यह यह मुझे यह तो यह थोड़ासा यह लग रहा है लेंका है कोटा सा एक राश्ता राइड है एक मैं मैं जो है एक रोड है एक राश्ता है वहाँपर और यह पैन और यह बोक की यह बिलकुल भी नहीं तो यहां पर यह वाला आफशन सही है यह वाल आफशन तो B is right answer land and roads आगे चलते हैं नमबर टू कुशन है insect कीडे मकोड है और यह disease बीमारी क्या होता है कि इंसेक्ट से क्या होती है बीमारी ओके गुड जरा आगे चलते हैं ए बी सी यह करा है कि वार जंग डिस्ट्रक्शन चलो भाई जरा आगे चलते हैं तो इसको पैंडिंग में रख लेते हैं हम लोग वार आर्मी यह तो बिल्कुल ठीक नहीं है पैन राइटिंग अब देखिए जरा पैन से राइटिंग को हम कर लेते हैं लेकिन याद कीजिएगा यह एक प्लस चीज है एक अच्छी बात है पैन से हम लिखते हैं लेकिन यहां पर उपर निगेटिव चीज लिखा है हामफल चीज लिखा है इसके अंगर इंसेट एंड डिजीज दियरफो तो थोड़ा क्लोज लग रहा था पैन इसको नहीं करेंगे नाओ हैर वार डिस्ट्रक्शन इस राइट अंसर जंग मतलब के तबाही बरबादी यह वाला जो है इसका राइट आफशन है अब यह मैंने काफी एजी लिखे हैं आपके लिए कॉइट एजी राइट अच्छा अब मैंने का ना सिर्फ आईक्यू की बात य इड्रेस इस कुशन्स आफ अनलाजी नमबर त्री में लिखा है सर्किल डैमेटर सर्किल डैमेटर अगर आपने पड़ा है मैथमेटिक्स को फिजिक्स को अब यहां पर यह सर्किल है यह क्या है इट इस सर्किल अब इसका यह डैमेटर हो गया यह इसका क्या है डैमेटर अ अब आगे हमारे पास जो आफ्शन्स दिए गए वो कुछ यूँ आफ्शन्स हैं करहें कि स्कॉाइर इसकॉाइर किस तरह होता है ये वाला इसके चारों जो हैं साइड्स वो बरावर गए ये स्कॉाइर हो गया इस्कॉाइर रेक्टेंगल यह तो बात बनी नहीं रही यह तो बिलकुल उल्टा है अब क्या connection है square का अब इसको अगर मैं यूं कर दूँ तो यह हो जाएगा यहां पर यह कुछ यूं होगा rectangle यहां से यह बन गया rectangle ठीक हैं अब यह कर रहा है कि rectangle और यह है diagonal मुझे थोड़ा सा यह ठीक लग रहा है यह वाला भी वाला अंसर लेकिन चलते हैं तो वर्स C यह है diameter and radius लिसन आओ यह है यहां पर इस तरह का यह है rectangle यह क्या है rectangle है diagonal अब इस कौने से लेकर मैं यहां लेकर आऊंगा यह हो गया diagonal दूसरा यहां कौने से यहां तक तो यह जो पहले हमारे पास सवाल था कि circle and diameter इस तरह का तो दिस इस दा राइट आंसर rectangle diagonal बिलकुल सही आंसर है ठीकिन इस तरह का चलो यह है diameter अगर देखा जाए तो यह है radius यह कुण सी बात है radius यह वाला है यह हो जाएगा radius यह भी गालत है यहां पर B जो है is right answer इस के अंदर B का option सही है rectangle and diagonal तो यहां पर भाई mathematics का सवाल दिया गया यह जो वो दोस्त करते हैं कि are only English no सिर्फ IQ है और कुछ नहीं यह बात भी गालत है आपके पास English और G के knowledge भी लाजमी होना चाहिए to cover analogy portion ठीक है और यह बहुत ही important section है हिसा है किसी भी तकरीबन जो test होते है one paper एम से क्यूस के तो वहां इस तरह के सवाल आपको दिये जाते हैं और यहां पर number four सवाल है airy eagle यह क्या है यह airy है यह eagle चलो एगल तो बाज समझ लिया what is airy अब अगर मेरी English कमजूर है I don't know what is the meaning of airy airy actually meaning गोंसला जहां पर बेचता है नहीं eagle उसको करते हैं गोंसला ride that's called airy अच्छा airy जहां पर इनके eagle का घर simply ठिकाना घर eagle का बाज का अब यहां पर airy में क्या लिखा है stable horse बिल्कुल ठीक आशन है यह तो जहां पर घोड़े वो जग़ों कम कहते हैं stable फोड़ा आगे चलते हैं और यह पैन यह बुक यह फुड यह वाटर यह दोनों आशन बिल्कुल भी ठीक नहीं है तो यह horse stable यह बिल्कुल जो है एक right answer है this one is the right answer ठीक हैं घोड़ों का जगर अब यह English अगर आपकी ठीक है आपको vocabulary आपके पास knowledge है वो किवड का तो फिर आप इनको easy लिए हल कर सकते हैं तो नहीं सिर्फ मैंने का IQ लाज़मी नहीं है बलकि आपके पास GK आपकी English बहुत ही strong होनी चाहिए तब जाकर आप इस portion को आराएंसेल कर सकते या practice बहुत ज्यादा आप करें आपको नमबर पांच पर है birds परंदे birds ornithology actually the study of birds is known as ornithology ये study है birds का ठीक हैं अब आगे चलते हैं ए में लिखा है aeroplane pilot अब इसका क्या connection है birds के साथ उपर birds इसका study इसका science और यहां लिखा है aeroplane का pilot तो ये वाला option तो बिलकुल भी ठीक नहीं गलत है ए वाला नमबर B insects entomology बिलकुल ठीक है the study of insects is called entomology ठीक हैं जरा आगे चलते भी हैं नमबर C यह है planets यह लिखा है zoology बिलकुल गलत है option यह तो यह वाला option भी गलत है तो यह सही है B is the right answer insects the study of insects is called entomology ठीक है अब यह तो सवाल साइंसे दिया गया है यह जीके का पोशन अगर दिखा जाए तो ठीक है तो इस तरह के ना आपके पास सवाल आ सकते हैं from analogy तो यह वह बहुत ही important portion है और मेरे ख्याल मेरे ख्याल मेरे ख्याल में जाएंसे को पड़ा है मैंने अटेम्ट्स भी किये हैं बहुत सारे सर्व कोशन बहुत इजी पोशन है इजी इस सेंस में आपके इंगलिश अच्छी हो और आपके पास knowledge भी हो तो आपके लिए यह portion जो यह केश मार्क्स बन जाते हैं फिर यह चाहे 10 सवाल हों 15 सवाल हों 20 सवाल हों तो यह आपके लिए फिर केश मार्क्स आपको देते हैं तो भाई इस portion को लाजमी आप discuss करें इसको attempt करें इस पर आप practice किया करें ठीकिन के सवाल आते किल कैसे हैं और मैंने कहा था it is like ratio and proportion और यहां पर pairs को हमें मिलना पड़ता है जोईन करना पड़ता है और यह बहुत ही important एक portion है जीके, वन पेपर, एमसे क्यूस जो भी टेस्टे हैं वहां पर जहां भी हैं खुश रहें लाफ़ पाकिस्तान हमेशे जिन्दाबाद